हेलो मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, कैसे हो? सब बढ़िया, सब मौज। तो भैया CMA Intermediate June 24 का Financial Accounting का पेपर हो गया है। तो बच्चे लोग सब सोच रहे थे भैया जल्दी से एक रिव्यू बना के बताओ कि ये पेपर कैसा है, और हाँ भैया हमें जितने भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है उसका आंसर भी बता देना जल्दी से। तो भैया मैं एकदम फटाफट आपको पूरा Paper Review करा के देता हूं, ठीक है ना, और फिर एनालिसिस करेंगे कि पेपर लेंदी था कि शॉर्ट था, अच्छा था कि खराब था, और जितने भी एमसीक्यूज आए हैं सबका आंसर भी यहां पर मैं डिस्कस करने वाला हूं, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो यह है CMA Intermediate June 24 का Financial Accounting का पेपर, जिसमें एकदम क्लियरली बोला कि क्वेश्चन नंबर वन करना ही पड़ेगा जो कि कंपलसरी है, और टू से लेके जो एट है उसमें से पांच क्वेश्चन करना है। ये तो स्टैंडर्ड फॉर्मेट ही है, ठीक ही है। पहला सेक्शन में सबसे पहले एमसीक्यू आता है और ये सबसे बढ़िया चीज होता है। दो मार्क्स का पंद्रह क्वेश्चन मैक्सिमम स्कोर हो जाना चाहिए। अगर कोई बच्चा, मैंने इस बार आपके लिए जो लास्ट फोर्टीन टर्म्स का क्वेश्चन सॉल्व करके डाला था Financial Accounting, और अगर वो वीडियो करके गया होगा ना, इसमें आपको 15 क्वेश्चंस में से 14 क्वेश्चन वहीं से कॉमन मिल गया होगा, राइट। 14 क्वेश्चंस उसी में से था। मैंने पहले ही बोला था, उस वीडियो को देख के जाओ। चलो फटाफट डिस्कस कर लेते हैं। पहला क्या चीज बोला है, सिलेक्ट द करेक्ट इक्वेशन। यहां पर अकाउंटिंग इक्वेशन का क्वेश्चन था, तो पहला वाला का ऑप्शन नंबर बी आएगा। ओनर्स इक्विटी पूछ रहा था तो ऑप्शन नंबर बी आएगा। अरे वो बैलेंस शीट इक्वेशन पूछ रहा, owners equity plus outside liability equals to total asset होता है, ठीक है सर। आगे बताओ, आगे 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 और क्या चीज है। नेक्स्ट वाला पूछा था कैश इन हैंड का क्या बैलेंस हो सकता है। कैश इन हैंड का हमेशा डेबिट हो सकता है और कुछ हो ही नहीं सकता। तो ये देखो मैंने ऑप्शन ए में टिक मार्क लगा दिया है, इसमें सिर्फ और सिर्फ कौन सा बैलेंस होगा, डेबिट बैलेंस होगा, ठीक है सर। क्वेश्चन नंबर थ्री है फंडामेंटल अकाउंटिंग अजम्पशन किसको बोलते हैं, गोइंग कंसर्न, कंसिस्टेंसी, अक्रूअल, बस हो गया। चूज द करेक्ट ऑप्शन, इसमें से बोला था, इसका ऑप्शन है फोर का A, error of principle do not affect agreement of trial balance. अगर आप एरर ऑफ प्रिंसिपल होता है तो ट्रायल बैलेंस टैली कर जाएगा, ठीक है। फाइव, इसमें आपको निकालने बोला था सेल का, इतना दिया था, काम का यही था, सीओजीएस दिया हुआ है, जीपी दिया हुआ है, इन दोनों को जोड़ दीजिए, आपका सेल का फिगर निकल जाएगा। मैं फटाफट जस्ट करा देता हूं जिससे ज्यादा टाइम वेस्ट ना हो, क्योंकि बहुत सारे बच्चे देखने के लिए अभी बैठे होंगे कि मैंने एमसीक्यू राइट किया कि नहीं किया, राइट, I know. इसके बाद जो क्वेश्चन नंबर सिक्स था, ये बीआरएस का क्वेश्चन था, उसका ऑप्शन नंबर सी हुआ। इतना आसान एमसीक्यू बनाया है। बोलता है फिफ्टीन थाउजेंड का चेक, जो बच्चा लोग देख रहा है देख लो, फिफ्टीन थाउजेंड का चेक इशू किया था, इसमें से टेन थाउजेंड का चेक प्रेजेंट हो गया, तो कितना प्रेजेंट नहीं हुआ, पांच हजार, वही एडजस्ट करना है। अच्छा देखो फिर अगला क्वेश्चन दिया था, एक एसेट खरीदा दो लाख का, उसमें पुट टू इसके पहले फिफ्टी का खर्चा, तो टू फिफ्टी का एसेट हो गया था। अब उस पर दो साल का डिप्रिसिएशन मारो, बुक वैल्यू आ जाएगा, उससे सेल वैल्यू लेस करो, प्रॉफिट लॉस आ जाएगा, ऑप्शन नंबर सी आएगा इसमें।
क्वेश्चन नंबर एट जो था उसमें रिटायरमेंट वाला क्वेश्चन था, सॉरी रिटायरमेंट बोल रहा हूं, रिन्यूअल ऑफ बिल का कॉन्सेप्ट था। रिन्यूअल ऑफ बिल में आपको पूछा था नया बिल का अमाउंट कितना है। अच्छा बीस हजार का बिल था, इस पे इंटरेस्ट बोला था ट्वेल्व परसेंट, थ्री मंथ्स के लिए थ्री बाई ट्वेल्व, छह सौ रुपया प्लस ट्वेंटी थाउजेंड यहां था, तो twenty thousand six hundred, option number A था। Next, choose the odd one out. Premium method goodwill का मेथड है, रिवैल्यूएशन मेथड गुडविल का एक मेथड है, विदाउट रेजिंग गुडविल गुडविल का मेथड है, रिवैल्यूएशन ऑफ अनरिकॉर्डेड एसेट। तो तीन तो चीज गुडविल के बारे में बात कर रहा था, तो ऑप्शन नंबर इसका क्या होना चाहिए, ऑप्शन नंबर डी होना चाहिए। मैंने इसलिए येलो करके छोड़ दिया सर, आपको समझ में आएगा। क्वेश्चन थोड़ा सा डार्क दिखाई दे रहा है, इसमें मेरा कुछ नहीं है, जो क्वेश्चन पेपर आया था ना एक बच्चे से लेके हमने बस फोटो लिया, अब पेपर का क्वालिटी ऐसा मैं क्या कर सकता हूं। चलिए आगे, ऑपरेटिंग लीज क्या होता है? तो भैया वो रिवोकेबल इन नेचर होता है, रिवोकेबल, ठीक है। इसके बाद है state which of the following is true and false, sorry false पूछ रहा है, तो ऑप्शन नंबर बी इसमें फॉल्स था। और इसके बाद क्वेश्चन नंबर जो ट्वेल्व था इसका, ये तो बच्चा लोग है, ये पूछ रहा था कि तीन पार्टनर का रेशियो थ्री टू वन है, बी रिटायर कर दिया, बोलो ए और सी का ये रिमेनिंग पार्टनर गेनिंग रेशियो क्या होगा, थ्री टू वन। अगर पुराना रेशियो नया रेशियो सेम होता है तो गेनिंग रेशियो सेम होता है। ये सब क्लास में भर भर के बताया हुआ है, ठीक है ना। जो बच्चा लोग क्लास किया वो लोग ये बात कमेंट बॉक्स में लिखना कि आज जो पेपर आया था सारा का सारा चीज मेरा क्लास में कराया हुआ था कि नहीं था, कमेंट बॉक्स में जरूर लिख के बताना। ए टू जेड सारा बात किया हुआ था क्लास में, ठीक है ना। उसके बाद बोलता है वही एक्स वाई को ट्रांसफर किया था thirty three point three three percent on cost, तो बोल रहा है कि अगर वाई के पास स्टॉक अठारह हजार रुपए का बचा हुआ है तो बताओ इसके अंदर स्टॉक रिजर्व कितना था। तो भैया इसका हो जाएगा thirty three one third divided by one thirty three one third, option number B आ रहा था। इसके बाद इनकम एंड एक्सपेंडिचर से पूछा था एक तो क्वेश्चन कि चैरिटेबल इंस्टीट्यूट का पीएल को क्या बोलते हैं, तो भैया वही है income and expenditure. Contingent liability कहां आता है, footnote to balance sheet, option number C. तो जिन जिन जो लोग बच्चे लोग वेट कर रहे थे एमसीक्यू के लिए देख लिया, हो गया। अब अगर तुम लोग का एग्जाम है तो चलो चुपचाप जाओ और जाके पढ़ने के लिए बैठो, और बाकी बच्चे लोग जो रिव्यू देखने के लिए बैठे हैं अब प्रॉपर रिव्यू यहां से चालू हो रहा है। देखो अब एमसीक्यू जो पूछा था ना, हर तरह का चैप्टर से पूछा था, कोई खास नया तरह का एमसीक्यू मुझे नहीं दिखा, सारे एमसीक्यूज पास्ट क्वेश्चन में से थे। तो आप कभी भी एग्जाम दे रहे हो ना, आप मेरे यूट्यूब चैनल में देखना अपना फाइनेंशियल और कॉर्पोरेट का एमसीक्यू का पूरा डाला हुआ है क्वेश्चंस, लास्ट ट्वेल्व टर्म्स फोर्टीन टर्म्स डाला हुआ है, वो वाला मैराथन कर लेना एमसीक्यू का, आपका काम हो जाएगा, उससे ज्यादा पढ़ना नहीं पड़ेगा एमसीक्यू।
अरे भाई साहब क्वेश्चन देखो, पहला क्वेश्चन इन्होंने डाल दिया है डेप्रिसिएशन चैप्टर से। आसान क्वेश्चन था, क्या बोला पता है, हमारे पास एक एसेट है 1980 का, उसमें से एक एसेट जिसका वैल्यू 450 था उसको ये लोग बेच रहा थे 50 में, और क्वेश्चन पूछा, बोला डेप्रिसिएशन बताओ इस साल पीएल में कितना आएगा, प्रॉफिट और लॉस एंड एक्सचेंज कितना आएगा, ऐसा कुछ पूछ रहा था, और, आ, बुक वैल्यू फर्नीचर लास्ट में क्लोजिंग बैलेंस कितना आएगा। कितना नंबर का, 7 नंबर का। मेरे हिसाब से इस क्वेश्चन को मैं इजी कैटेगरी में डालूंगा, बच्चे लोगों के लिए बहुत इजी समझ है। डेप्रिसिएशन आ गया। नेक्स्ट जो सम दिया है ये है ROE, rectification of error chapter से। ये नेक्स्ट पीरियड का सम दिया है, मतलब स्टेज 1 2 3 होता है ना, stage 3 after preparation of final accounts वाला स्टेज है। और चार ठो दिया है बस, और कितना मार्क्स का है, 7 मार्क्स का। जर्नल एंट्री बनाना है और सस्पेंस अकाउंट बनाना है। और मेरे को लगता है ये पूरा का पूरा बहुत ईजी है, इसमें कोई दिक्कत नहीं था। तो अगेन मैं इसको इजी कैटेगरी में डालूंगा। I am very happy. ये वाला पहला दो क्वेश्चन तो लपक के ले लेना चाहिए था किसी भी बच्चे को, ठीक है ना। अच्छा, इसके बाद ये जो थ्री ए का क्वेश्चन है ये कंसाइनमेंट चैप्टर से क्वेश्चन पूछ लिया। अरे ये वही से जो बच्चे लोग मेरे से पढ़ रहा है, मेरा क्वेश्चन नंबर 11 है ना, ये वही क्वेश्चन है, जाके देखो एकदम सेम क्वेश्चन है, नाम चेंज कर दिया और फिगर थोड़ा चेंज कर दिया और बाकी डिटो कॉपी पेस्ट वही सब है। ये क्वेश्चन को मैं कैटेगरी दूंगा मॉडरेट कैटेगरी। मेरे बुक में क्वेश्चन नंबर 11 जाके चेक कर लेना, जो लोग मेरे से क्लास किया सेम समय। मॉडरेट अच्छा है। इसका सबसे बढ़िया पॉइंट जो होता है ना बच्चे, ये, ये वाला ना, अ, कमीशन कैलकुलेशन का ये पॉइंट था, कमीशन कैलकुलेशन का ये पॉइंट है ना, यही इसका सबसे बढ़िया पॉइंट था। इसके अलावा इस सब में एज सच कोई दम नहीं था, एकदम लल्लू पंजू था, ठीक है। तो इसलिए मैंने मॉडरेट डाला क्योंकि इसमें कमीशन कैलकुलेशन में झमेला था, बाकी सम एकदम हलवा सम है और कुछ नहीं है। इसके अलावा आगे मैंने देखा ये सम देख के तो क्या बोलूं, ये जो सम है मैं पहले इजी लिखता हूं, ये आपका हायर परचेस चैप्टर से सम है। हायर परचेस क्या कैलकुलेशन, तुम लोग इतना हायर परचेस में सम पड़ गया, books of purchaser, books of vendor, ये मेथड वो मेथड है ना तेना, और लास्ट में सिर्फ इंटरेस्ट कैलकुलेशन का सम आया है भाई साहब। आपको वो 3 ठो इंस्टॉलमेंट दे दिया, बोला हर एक इंस्टॉलमेंट में कितना इंटरेस्ट है। मेरे हिसाब से इंटरेस्ट निकालने का क्वेश्चन का औकात 3 नंबर से ज्यादा का नहीं था, पर इन्होंने कितना नंबर डाल दिया भाई साहब, 7 नंबर, फ्री फंड का नंबर दिया। मतलब इंस्टीट्यूट तो इस बार बच्चों पे मेहरबान हो गया। अगर इस टर्म में अगर कोई बच्चा एग्जाम दिया है तो श्योर शॉट क्लियर हो जाएगा एकदम ACCOUNTS में। और जो बच्चा लोग इस बार नहीं दिया है ना एग्जाम, सच्ची में आप, आप अगर क्वेश्चन पेपर देख रहे होंगे ना, आप भी माथा पे हाथ रखे क्यों नहीं दिया इस बार एग्जाम, देना चाहिए था। बहुत बढ़िया क्वेश्चन है सर। इंटरेस्ट तो हम लोग पहला क्लास में सीखते हैं भैया, इंटरेस्ट कैलकुलेशन। जो लोग मेरे साथ क्लास किया बोल सकता है, पहला क्लास में ऐसा क्वेश्चन हम कराएं, भर भर के हाथ से एग्जांपल दे दे के क्वेश्चन कराएं, बैक कैलकुलेशन वाला समय। और मैंने तो शॉर्टकट ट्रिक भी बता रखा था नि-, निकालने का।
हम्म, मैं बताया तो था। हम्म, चलो नेक्स्ट। हाँ, ये गुड क्वेश्चन का कैटेगरी, ये इजी है पर इसको भी मैं मॉडरेट, क्वेश्चन नंबर 4 मॉडरेट, ये 14 मार्क्स का क्वेश्चन है भाई साहब। मैं बोल रहा हूं इंस्टीट्यूट मेहरबान भैया, ये आपका सिंगल एंट्री चैप्टर ना, अकाउंटिंग फॉर इनकम्प्लीट रिकॉर्ड्स, ये उससे है, इनकम्प्लीट रिकॉर्ड्स चैप्टर से है। स्टेटमेंट ऑफ, दो मेथड था, एक स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स और एक फाइनल अकाउंट मेथड। मैं हमेशा बोलता हूं भैया फाइनल अकाउंट मेथड ज्यादा इंपॉर्टेंट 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 है, ये इजी रहता है, जनरली नहीं देता है, और इंस्टीट्यूट ने ये मेथड दे दिया और आसान वाला सम, लल्लू पंजू का सम दिया है। अरे स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स बनाना है, ओपनिंग क्लोजिंग कैपिटल निकालना है, कंपेयर करके प्रॉफिट लॉस निकालना है, और बस यही देखना है कि आप जो भी बैलेंस शीट बनाओगे उसमें सारे रिवाइज फिगर लेना है। तो एक आध तो एडजस्टमेंट दे दिया, डेटर से बता दिया, एक तो डिप्रिसिएशन बता दिया, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल बता दिया, मैनेजर कमीशन बता दिया, बस ये सब एडजस्ट करो निकल जाएगा। पर ये क्वेश्चन जो था मेरे को लगता है कि कुछ बच्चा लोग को तकलीफ दे सकता है, हाँ दे सकता है, क्योंकि बच्चा लोग थोड़ा सा अगर बेसिक स्विक्स होगा तो उनको तकलीफ होगा, नहीं तो ये क्वेश्चन तकलीफ देगा। मेरे हिसाब से आप बोलोगे मॉडरेट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन जो था ये पार्टनरशिप से था, ये रिटायरमेंट का सम है। अगर कोई बच्चा मेरे से क्लास किया है तो उसके लिए तो आसान है। ये मेमोरेंडम रिवैल्यूएशन वाला सम था। आपको इस सम में कैसा सम है तो मैं बोलूंगा very good sum, time taking sum था भाई साहब। डाला ये भी 14 मार्क्स का है, मैं होता तो ये क्वेश्चन को अटेम्प्ट लेने का कोशिश नहीं करता। क्यों? क्योंकि टाइम टेकिंग सम है, ठीक है ना। क्योंकि मैं पहले वाला ज्यादा अटेम्प्ट करता, मैं होता तो ये अटेम्प्ट करता क्योंकि इसमें टाइम कम लगेगा, किंतु ये वाला सम करने में टाइम ज्यादा लगेगा। पर डिफिकल्ट कुछ नहीं था। क्या क्या दिया है, एक तो सुपर प्रॉफिट में गुडविल का वैल्यूएशन बोल दिया था आपको, इसके बाद सारा रिवैल्यूएशन का कहानी सुनाया, इसके बाद बोलता है कि एसेट्स और लाइबिलिटी का वैल्यू अल्टर मत करना, तो मेमोरेंडम रिवैल्यूएशन बना देना था, बस यही ट्रिक था और बाकी सब में कोई दम नहीं था। तो I will categorize it as a good question because दो पॉइंट, एक तो मेमोरेंडम रिवैल्यूएशन बनाना था, ये बच्चा अगर कोई मिस कर गया होगा तो गड़बड़ हो जाएगा, गुडविल का वैल्यूएशन का पॉइंट भी पूछ लिया इंस्टीट्यूट ने, और सारा अकाउंट भी बनाने बोल दिया, अकाउंट बैलेंस शीट सब मांग लिया, ठीक है। सम इजी था बट लेंदी था, राइट। नेक्स्ट देखते हैं, लो जी ये आ गया आपका ब्रांच का क्वेश्चन, ठीक है भाई साहब, ये ब्रांच का एकदम सिंपल वाला क्वेश्चन दे दिया। देखो ना यहां पर इनवॉइस प्राइस वाला सम था, ठीक है ना, और आपसे क्वेश्चन क्या पूछा देखो, you are required to prepare branch stock, branch debtor, ये स्टॉक डेटर मेथड वाला सम है, सारा अकाउंट बना लिया। ऐसा सम तो हम लोग जब ब्रांच में स्टॉक डेटर चालू किए थे इसका पहला सम ही था इनवॉइस मेथड वाला, वही वाला सम उठा के दिए हम लोग क्लास में जो किए थे।
सात नंबर का था, I will categorize this as a good question, ठीक है ना, गुड क्वेश्चन है। कोई बच्चा अगर ब्रांच पढ़ के गया होगा थोड़ा बहुत भी, वो मजे से सॉल्व करके आया होगा, क्योंकि कोई नया लपड़ ढपड़ वाला पॉइंट नहीं था, सब एकदम टनाटन बेसिक पॉइंट जो हमेशा पूछता है वही दिया, कुछ नया नहीं पूछा इसमें, मेरे को कुछ नजर नहीं आया नया, आपका पता नहीं। <laughs> ये देखो, ये लॉस ऑफ प्रॉफिट का क्वेश्चन है। ये पहला सम होता है जो मैं कराता हूं क्लास में, एकदम सेम सम है। कोई अगर जाके मैच करवाएगा ना, सिर्फ फिगर ये लोग चेंज कर दिया है, डेट वेट सब कुछ सेम है जो मैं कराता हूं। पहला सम जो बच्चा लोग क्लास किया है वो लोग कमेंट बॉक्स में लिख के बता देना, ये वही एकदम सेम सम है। देखो ना, ten percent two percent figure विगर सब वही same. This question easy question. अगर आपने लॉस ऑफ प्रॉफिट किया तो सबसे जो बेसिक क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन, कोई भी बच्चा कहीं पर भी खुद से भी पढ़ेगा तो यही बेसिक क्वेश्चन पहला कराया जाता है, और ये वही क्वेश्चन है। तो कैसा रहा भैया? इजी में डालूंगा मैं इसको, इजी क्वेश्चन है, इजी क्वेश्चन था सर ये। हम्म, ये क्वेश्चन सेवन ए जो है ये अकाउंटिंग स्टैंडर्ड वन से दे दिया। ये इंस्टीट्यूट के मॉड्यूल का ही सम है। जब मैं पढ़ाया था एस वन, जब मैं सॉल्व कराना चालू किया, पहला सम यही कराया था। इस बार पता नहीं जो मैं क्लास में पहला पहला सम लेता हूं वही वही सम पेपर में आ गया। हाँ, इसमें आपको बस नोट्स लिख के सब कुछ समझाना था, नोट्स टू ACCOUNTS में सारा पॉइंट लिख के बताना था। इंस्टीट्यूट का मॉड्यूल खोलोगे, पहला इलस्ट्रेशन यही मिलने वाला है एएस वन के अंदर। एएस से क्वेश्चन आएगा, एएस को छोड़ नहीं सकते। और ये सेवन मार्क्स का क्वेश्चन दिया भैया, मजा आ गया भैया, मजा। और ये जो देखो, what are the objectives of AS ten, अब समझ में आ रहा है ये जो एएस का क्वेश्चन पूछ रहा है जिस तरह का, मैं इतना डेप्थ में क्यों पढ़ाता हूं। लोग बोलते हैं भैया दूसरे, दूसरे यहाँ पर मेरे दोस्त जहां पढ़ रहे हैं ना वहां एक क्लास में खत्म हो गया, आप तो चार चार क्लास लगा देते हैं। अब इसके लिए ऑब्जेक्टिव देखो मैं लिखाता हूं हमेशा नोट्स क्लास में। उसके बाद पूछा था कि भैया बियरर प्लांट में क्या आता है और क्या नहीं आता है। बियरर प्लांट मैंने समझाया था, वो पेड़ जो फल देता है, याद है पूरा डिटेल में, आम का पेड़, चेड़ी का पेड़, ये सारा चीज समझाया था आपको। ये वही वाला क्वेश्चन है, good question, I will categorize as good. अगर कोई बच्चा इसको डेप्थ में नहीं पढ़ के गया है ना, तो ये एएस का क्वेश्चन रिप्लाई करना मतलब आंसर देना थोड़ा मुश्किल हो सकता है। तो भैया मैं इस पेपर से बहुत खुश हूं। अगर मेरे से कोई पूछता है कि भैया आप अपना रेटिंग बताओ, इसको टेन में से आप कितना बोलोगे रेटिंग दोगे, मैं बोलता हूं ये पेपर टेन आउट ऑफ टेन है बच्चों के फेवर में। बहुत दिन बाद इंस्टीट्यूट इतना अच्छा पेपर बनाया, मैं तो बहुत खुश हूं इस पेपर को देख के। भैया क्या पेपर बहुत लेंदी था? ये डिपेंड करता है आप कैसे क्वेश्चंस का सिलेक्शन किए हो। पेपर मॉडरेट लेंदी था, ज्यादा लेंदी नहीं बोलूंगा, ये मॉडरेट लेंदी था भैया, मॉडरेट लेंदी।
भैया आप अगर टफनेस के हिसाब से पेपर को रैंक करोगे आउट ऑफ 1 टू 10, तो आप इस पेपर को किस कैटेगरी में डालोगे? तो मैं बोलूंगा ये कैटेगरी जो है 7 है, ये डिफिकल्ट की तरफ है पर पूरा डिफिकल्ट नहीं है, डिफिकल्टी लेवल काफी अच्छा है। अगर कोई बच्चा थोड़ा मोड़ा भी अच्छे से पढ़ के जाएगा तो ये पेपर आराम से स्कोर कर सकता है। मतलब जो चीज इंपॉर्टेंट बोला जाता है बस वही वही चीज पूछा इंस्टीट्यूट। तो मैं तो इंस्टीट्यूट को पहले बोलना चाहता हूं थैंक यू वेरी मच, आपने बच्चों के लिए बहुत अच्छा पेपर बनाया, और जो बच्चे एग्जाम दे लिए हैं वो लोग का भी अच्छा ही गया होगा, मुझे भरोसा है। थोड़ा 19-20 भी हो, टेंशन मत लो, अगला पेपर का तैयारी करना चालू करो। बात समझ में आ गया? और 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 क्या बताऊं मैं आपको। और जो बच्चे नए बच्चे हैं वो रिव्यू देख रहे हैं, वो सोच रहे हैं आगे का तैयारी, बच्चे बस मैं इतना बताना चाह रहा हूं कि आप कुछ भी मत छोड़ो। आप देखे होंगे इंस्टीट्यूट ने हर तरह का चैप्टर कवर कर लिया, एमसीक्यू में हर चैप्टर कवर करने की कोशिश किया है। देखिए यहां पर डेप्रिसिएशन, रेक्टिफिकेशन, कंसाइनमेंट, ठीक है ना, इसके बाद तुम्हारा accounting for incomplete record, partnership, branch से क्वेश्चन पूछा, हायर परचेज से पूछा है, लॉस ऑफ प्रॉफिट से क्वेश्चन पूछा है, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 1 से क्वेश्चन पूछा, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड से पूछा है। क्या छोड़ के जाएगा तुम? बस इतना कोशिश करो कि कंटेंट अपना कवरेज अच्छा रखना हमेशा। कवरेज अच्छा होगा तो पेपर हमेशा अच्छा लगेगा। ऑल इन ऑल मैं इंस्टीट्यूट को बधाई देता हूं, बहुत अच्छा पेपर बनाया, बहुत दिन बाद आपने अच्छा पेपर बनाया, बच्चों के फेवर में पेपर बनाया, थैंक यू वेरी मच। और उम्मीद है बच्चे लोग भी अच्छा ही किए होंगे। बस इतना ही है। अगर आपके मन में और भी कोई, अ, डाउट है तो कमेंट बॉक्स में लिख के बताना। अगर वीडियो काम का लगे तो अपने सारे फ्रेंड्स के साथ जरूर शेयर करना, ठीक है। चलो ऑल द बेस्ट, अच्छे से पढ़ाई करो, तैयारी करो, गॉड ब्लेस यू।